कौन बनेगा करोड़पती दर्शकों का दिल जीतने में कोई कसर नहीं छोड़ते हैं और इस बार भी मेगा स्टार अमिता बच्चन को बड़े परदे पर देखने के लिए दर्शक काफी एक्साटिड हैं तो आपको बता दें कि 23 अगत्स से सोनी टीवी पर कौन बनेगा करोड़पती का 13 सीजन टेलीका होने वाला ये शो पांस दिन यानि सोमवार से शुकरवार रात नौ बजे प्रसारिद होगा सोशल मीडिया पर शो का नया प्रोमो भी सामने आ गया है जिसे लोग खूब पसंद कर रहे हैं इसी के साथ कौन बनेगा करोड़पती ने इस साल अपने 21 साल की यात्रा पूरी क पहली बार स्टार प्लस पर कौन बनेगा करोड़पती का प्रसारण शुरू हुआ था जो आस तक चल रहा है आमिता बच्चन के शो को हर साल लाखों लोगों का प्यार मिलता है और देश के कोने कोने से लोग इसमें हिस्सा लेने के लिए आते हैं इस बार भी कौन बनेगा करोड़पती का प्रसारण उसी समय पर हो रहा है हर साल इसका इंतजार लाखों दर्शा करते हैं और अपनी किसमत को बदलने का मौका आजमाते हैं फिलहाल कोरोना वायरस काल में के बीसी की शुटिंग काफी साफधानी से की जा रही है और पूरी तरह से नियम और गाइड सीट पर पहुंचता है और अपने सम्मान के लिए फाइट करता है कौन बनेगा करोड़पती 21 आधारी शो है जिसमें देश भर से चुने हुए प्रती भागी हौट सीट तक कस्सा फरतै करते हैं अमिता बच्चन द्वारा पूछे गए सवालों के सही जवाब दे कर उन्हें साथ करोड़ रुपए तक जीतने का मौका मिलता है कौन बनेगा करोड़पती ने अब तक सैंक्रों लोगों के सपनों को पूरा किया है यही वज़ा है कि हर साल इसका इंतजार करोड़ों लोगों को बड़ी ही बेसबरी से होता है यह बात कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि इस शो की लोक प्रियता के पीछे सबसे बड़ी वजह अमिताब बच्चन भी है जो केवल अपनी फिल्मों की वजह से ही नहीं बलकि अपने कई प्रोजेक्ट की वजह से भी काफी लोक प्रियम माने जाते है कौन बनेगा करोड़ पती में अमिताब बच्चन का काफी बड़ा योगदान माना जाता है इस बार कौन बनेगा करोड़ पती का 13 सीजन काफी खास माना जा रहा है क्योंकि इस बार इसका जो प्रोमो तयार किया गया है उसमें local talented लोगों को भी acting का मौका मिला है जिससे लोग काफी खुश हैं दरसल इस शो में जिस तरह अमिता बच्चन अपने expression बदल बदल कर लोगों से बात करते हैं और उनका हौसला बढ़ाते हैं वो काबिले तारीफ माना जाता है और जिस तरह अमिता बच्चन इस शो को होस्ट करते हैं उसे देखकर ये कहा जा सकता है कि उनके अलावा इस शो की मेजबानी शायद कोई नहीं कर पाए यही वज़ा है कि पिछले 21 साल से उन्हें इस कुरसी पर बैठने का मौका मिल रहा है